नमस्कार आप देख रहे हैं हुंकार मीडिया और मैं हूँ आपके साथ अश्मिता तिवारी इस वक्त हम खड़े हैं गौतमपुरी इलाके में जहां पर बदरपुर विधान सभा लगता है यहां के नीजी छेतरों में क्या-क्या समस्या हैं उन पर हम लोगों से चर्चाई करेंगे उन पर बात विचार करेंगे और देखते हैं क्योंकि नगर निगम चुनाओ भी पास है उनको लेके भी हम थोड़ी बात करेंगे और जानना जाएंगे कि इस बार आखिर किस की सरकार होने वाली है इस वहां मैं पारसल है धरवन कुछा जया पर हो नहीं प्रशित कर दॉल्ट हैं कभी बाइचनस आगे तो आगे नहीं तो नहीं आते हैं कि पाइचांस आते हैं कभी जब उन जरुवत होती है जब वो रहते हैं नावुन पर कभी आते हैं काम उन से कहते हैं चीज के लिए कि यहां पर आपने देखो आपकी नाली कि दुनी गंदी आप यहां साफाई ही नहीं करवाते हो और लाइट नहीं है सब्सक्राइब करेंगे उसके बाद फिर नहीं होता है कुछ यह लगी है वह जलती है कभी जलती है आप देख सकते हो कि अभी वह नहीं जली है इसके लिए कंप्लेंट की आपने आगे निकम पाढ़ सकते हैं जो आई जाडवाले आई थे और एक बारी तर्वन भी आई थे तो उनसे भी हमने बोली थी चीछ के लिए पर उन्होंने कुछ नहीं करें आपके छेत्रे में देख रहेंगी सड़के बनी है कितने सालों से यह स आटी सालवहारे मेरे सामने बस एक बारी फार गिराता हिए उसके बात नहीं हाँ परेषानियों होती है बच्चे ₌ मीं पार्यकों में ताली लग जाते हैं गंदगाई में रह रहा है हम लोग चलिए और लोगों से भी हम बात विचार करते हैं उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर और क्या-क्या समस्या है और कौन-कौन सी समस्या उसे उन्हें जूजना पड़ रहा है क्या नाम है आपका? साकिब मेरा नाम राजबकी है माम आपको कैसे मस्या है हमको यह है नाले कितने गंदे हो रहे हैं लेटरंग वेटरंग सारी घंदगी भरी रहती है और बहुत ज्यादा की टानू बढ़े रहते हैं और यह रोड़ वोड़ का कुछ भी काम नहीं हो रहा है वह तो पूर रोड़कर अपने कभी कोई देने की कुशिश की नहीं नहीं क inheritance लगता है कि काम ही नहीं हुआ तो आपको लगता है कि सचानव के हैजी आपकी नागरिक है वो नहीं आने ह्या है चलिए कुछ यहां पर बज़ूर्बी हैं उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि अखिर उनका इस पर क्या विचार है और आखिर वो इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं अब जो कितना कारे वुआ है जो पार्टी जिसकी आएगी वो करवाएगा या पार्टी तो अभी आम आदमी करवा रहा तो अब तक तो स्थिती सही हुए तो आपको क्या लगता है इस बार आपको किसको वोट देना चाहिए किसकी सरकारा नी है आप कुछ पता नहीं है। सर क्या नाम है अपका? मेरन नाम चंदन है. सरापु क्या लगता है? शेतरय समस्या क्या क्या है? उस पर क्या क्या एक्शन लेना चाहिए सरकार को? पहले जो है मेन समस्या नाली की. अच्छ अच्छ अब नालिये सब खराब पड़िये तूटी पड़िये उसको सपाई करने वाला कोई नहीं होता है सपाई वाला चाहिए में तो में ठीक है आप गलियों का काम कब से पढ़ हुआ यह हो नहीं पारा दो साल हुए नेता जी आते हैं कोई वो नीदर कुड़ा उ छो पर उलमारे गिष्ट है वह हमारे लोको के समस्थ्य के समस्थ्य है और वो आए हमारे लाके रहे है इंअрок कुछ असे बतर नीब निय की समस्थ्य है नृता जी तो हर कोई आता रहता है ठीक है कोई में तो वही है आभाजी को लग देखा एए दूकिए दर्वन कुमार जी को वो तो आते नहीं अर अगर आना होता तो बस नालिया ऐसे टूपी हो देखो देखो नालिया कैसे टूपी पड़ी है नालियों में किता गंध फेला हुआ है यह सड़के भी निपनी ही हैं बढ़के बनने चाहिए हरे काम होना चीज़ेए अच्छी सफाई होनी चाहिए हैं और कोई सफाई नी होरिया यह फूर्म करने का था है परशेटेखेश राब उसका सब्सक्राइट्टा नेयुकर कुंह पर्जों रहते हम प्रोबलम कि गौतंपुरि मेंना किसी प्रशाष लों और परकूल कोई भी ध्यान regeneration हो सब्सक्राइब है मतलब साफ सफाई हो गया या जो बच्चों की एजूकेशन है मतलब बच्चे जाते स्कुल में लेकिन वहाँ पर भी थोड़ा सा सही से ध्यान नी दिया जाता है ठीक है और में साफ सफाई का सब ज्यादा प्रॉब्लम है यहाँ पर क्योंकि जिस जगा पर अगर साफ सफा सब्सक्राइब करेगा और जो अपने बच्चों को पढ़ाना चाता है अपने परिवार को आगे बढ़ाना चाता है वह नहीं कर पाएगा क्योंकि उसने जितना कमाया था उसका कुछ परसेंट उसने अपनी हेल्थ को ठीक करने में कर दिया अब प्रॉब्लम यह कि जो हेल् कितने बने हुए क्लिनिक एक ही है भी मिखाल से सरकार की तरफ से जो कि उदर खते की साइड यह वह भी क्लिनिक भी खते में ही बना रखा है तो महां पर एक इंसान मतलब जाया कब वैसे और विमारी लेका जागा क्यूंकि देखो हवा में तो गंदगी फैलती है गंदगी क इतने गंद बहुत ही जाए तो बहुत बड़ा रोल है लेकिन साथ में साथ में यह भी कहना चाहूंगा कि लोकों को भी थोड़ा समझदार होना चाहिए मैं उन्हें जो कोड़ा है सही जगा पर डालना चाहिए मैं यहां डश्रीबिन मनार्क आशाने कि सरकार बिल्कुल का बॉक्स में टालना चाहिए यह एसे बनाते हैं यानि नागरिक भी जिम्मेदार नहीं है दोनों का है यह मैं कहना चाहूं कि 60% सरकार का है जो अपना फैसिलिटिस प्रवाइट करना चाहिए 40% नागरी की है क्योंकि कोई भी देश कोई भी देश या समाज या कोई भी जग देश्चाहिन करता है तो नागरी को अनेताओ की विए भी बूल सकते हैं रिक्वेस्ट कर सकते हैं निवेदान कर सकते हैं हमारी ऐसे लेटिटिस या जो भी है काम किया जाए लेकिन अब उनकी अपना नीजी हो सकता कि वह सरकार में किस लिए आ हैं या तो अपनी जी भर है है तो सरकार के मलब जंता के लिए काम करें वो तो इनका परपस सकता है उपना पोटेंशल देना चाहिए और ने कर रहे हैं थोड़ा सा है यह बस यह थोड़ो बहुत काम अच्छा कर दिया है तो भाई है इस चीज़े आपर सोचा लोगी बहुत बुरी हालत है बेसिक फैसलिटीज ने साफसफाई भी नहीं है जोचान इसे सब्सक्राइब करो क्योंकि जो चीज़ें के लिए जिन कामों के लिए इनसान को बिठाया है और वो शूनी आइए कान बंद करके बैठा पड़ा है तो उसका तो कोई मतलब नियनुस के पास जाओ अपना गला टाइम रबाद देखो हर कोई काम धन्दे वाला है तो कौन सी पार्टी को ऑफिस पर लाना चाहोगा है हमानी पार्टी है यह पंदरा साल से बीजीप सासी के दुआ रहा है मेरी तरफ से तो पार्टी बदलनी चाहिए भी शुरुवात में क्योंकि बीजीप अगर पंदरा साल से अगर यह काम नहीं कर पा रही है ठीक है तो वह है अपको इस बार किसकी सरकार आनी चाहिए तो बीजीप लगती थोड़ी बहुत सई अपने शहर की लेटिस्ट खबरों के लिए चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं